हेलो फ्रेंड, मैं विकास स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने चैनल Helping Hand Forever पर। दोस्तों, Texmaco Rail and Engineering Limited, इसका जो Rights Issue यहाँ पर एक तारीख से Open हो गया है। अब ये जो इसका शेड्यूल है वो एक तारीख को Open होकर ये क्लोज होगा पंद्रह नवंबर को। तो एक नवंबर से लेकर पंद्रह नवंबर दो हज़ार इक्कीस तक जो शेयर होल्डर हैं जो इस Rights Issue के लिए एलिजिबल हैं वो यहाँ पर राइट शेयर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इशू का जो प्राइस रखा गया है वो रखा गया है तेईस रुपये पर शेयर का। तो जब आप एप्लीकेशन करेंगे तो आपको तेईस रुपये पर राइट शेयर्स का जो है यहाँ पर पेमेंट करना होगा। अब जैसे ही इशू Open होता है, यानी कि आज एक तारीख से ये इशू Open हुआ है, तो इशू Open होने के साथ ही राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग भी स्टार्ट हो जाती है। यानी कि जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हैं उनको जो right entitlement अलॉट हुए हैं और अगर वो सेल करना चाहते हैं ओपन मार्केट में तो यहाँ पर वो ऑन मार्केट सेल कर सकते हैं। और कुछ अगर इंटरेस्टेड हैं अदर इन्वेस्टर और वो right entitlement सेकेंडरी मार्केट से खरीदना चाहते हैं तो वो फिर खरीद सकते हैं। बट यहाँ पर जो ये ट्रेड होती है ये टी टू टी सेगमेंट की होती है और यहाँ पर T plus three, two days का यहाँ पर सेटलमेंट का टाइम लगता है, तो टोटल तीन दिन का टाइम लगता है। तो यहाँ पर जो राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग होती है उसमें आप इंट्राडे ट्रेड नहीं कर सकते हैं, आपको डिलीवरी लेना मस्ट होता है। तो ये बात का आप बिल्कुल ध्यान रखेगा। और इसकी जो लास्ट डेट है, यानी कि ऑन मार्केट रिनंसिएशन की जो लास्ट डेट है वो है आठ नवंबर दो हज़ार इक्कीस की। तो एक तारीख से स्टार्ट हो गई है राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग और ये आठ नवंबर तक चलेगा। तो जो भी इन्वेस्टर खरीदना चाहते हैं वो आठ नवंबर तक खरीद सकते हैं सेकेंडरी मार्केट से। और ऐसे share holder, existing share holder जिन्हें अलॉट हुए हैं और वो बेचना चाहते हैं तो वो यहाँ पर आठ नवंबर तक इसे सेल कर सकते हैं। तो इस तरह से जो है राइट एंटाइटलमेंट की ट्रेडिंग आठ तारीख तक चलेगी। अब आठ तारीख के बाद अगर राइट एंटाइटलमेंट्स आपके पास रह जाते हैं और अगर आपने सेकेंडरी मार्केट से खरीदे हैं तो फिर आपके पास एक ही ऑप्शन रह जाता है कि आप जो है Rights Issue के लिए अप्लाई करें। अगर आप Rights Issue के लिए अप्लाई नहीं करते हैं तो जो प्रीमियम दिया है आपने right entitlement परचेस करने के लिए वो तो लॉस होगा ही होगा, साथ में जो है आपके राइट एंटाइटलमेंट भी वो है लैप्स हो जाएंगे। तो ये एक प्रकार का टोटल लॉस होगा आपके लिए। इसलिए आठ तारीख के बाद फिर एक ही ऑप्शन रहता है कि राइट, राइट इस जो शेयर्स के लिए आप अप्लाई करें। तो यहाँ पर इस बात का बिल्कुल ध्यान रखें। और राइट एंटाइटलमेंट्स में इंट्राडे ट्रेड नहीं होती है क्योंकि टी प्लस टू डेज का सेटलमेंट टाइम लगता है। चलिए अब आगे बात करते हैं कुछ महत्वपूर्ण डेट्स की। तो यहाँ पर जो अलॉटमेंट की डेट रखी गई है, यानी कि जो शेयर होल्डर या एप्लीकेंट जो अप्लाई करेंगे राइट शेयर्स के लिए उनको अलॉटमेंट कब तक हो जाएगा, तो तेईस नवंबर दो हज़ार इक्कीस टेंटेटिव डेट है कि तेईस नवंबर दो हज़ार इक्कीस तक अलॉटमेंट हो जाएगा। उसके बाद क्रेडिट की जो टेंटेटिव डेट है वो चौबीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस की है।
और लिस्टिंग इसकी कब तक एक्सपेक्टेड है, तो ये है 25 नवंबर 2021 तक जो है राइट शेयर्स की लिस्टिंग हो जाएगी। तो इस तरह से ये पूरा शेड्यूल है। अब यहाँ पर ऑब्जेक्ट देख लेते हैं कि जो Rights Issue लाने का ऑब्जेक्ट क्या है इस कंपनी का। तो ये इनका जो पहला ऑब्जेक्ट है वो है री या फिर प्री पेमेंट ऑफ आईसीडी, यानी कि इंटर कॉर्पोरेट जो डिपॉजिट है उसको प्री या फिर री पेमेंट करने का है इनका, और जो है इनके अनसिक्योर्ड लोन है उनको भी यहाँ पर पे करेंगे। इसके बाद जो दूसरा ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट है वो है फंडिंग वर्किंग कैपिटल, यानी कि कंपनी इस Rights Issue के जरिए वर्किंग कैपिटल जुटाना चाहती है। और साथ में जो तीसरा ऑब्जेक्ट है वो जनरल कॉर्पोरेट के लिए कॉर्पोरेट पर्पस से यहाँ पर कुछ पैसा यूज करेगी इस Rights Issue का। अब कंपनी के फाइनेंशियल्स देखते हैं तो अगर F Y twenty financial year दो हज़ार दो, दो हज़ार बीस का अगर हम देखें तो टर्नओवर जो रहा कंपनी का वो एक हज़ार आठ सौ बावन दशमलव पाँच तीन करोड़ का रहा, और वहीं कंपनी ने लॉस रिपोर्ट किया था sixty nine point one four crore का। एफ वाई ट्वेंटी वन में देखें तो यहाँ पर टर्नओवर रहा एक हज़ार सात सौ तेरह दशमलव आठ सात करोड़ का, और कंपनी का जो प्रॉफिट रिपोर्ट किया है यहाँ पर वो किया तीन दशमलव छः एक करोड़ का प्रॉफिट रिपोर्ट किया है। तो एफ वाई ट्वेंटी में भले ही कंपनी ने लॉस रिपोर्ट किया था, बट एफ वाई ट्वेंटी में कंपनी की कंडीशन सुधर गई है और यहाँ पर कंपनी ने थ्री पॉइंट सिक्स वन करोड़ रुपए का जो है यहाँ पर प्रॉफिट रिपोर्ट किया है। अब बात करते हैं इसके जो राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग स्टार्ट हुई है और फुली पेड अप शेयर्स की जो ट्रेडिंग चल है, जो ट्रेडिंग चल रही है उससे कंपेरिजन करते हैं। तो अगर जो Texmaco Rail का जो फुली पेड अप शेयर्स है, ऑलरेडी जो एग्जिस्टिंग शेयर है हम कहेंगे, उसकी जो करंट मार्केट प्राइस चल रही है वो इकतीस रुपये चालीस पैसे पे क्लोजिंग दी है आज मंडे को। वहीं अगर हम राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेड जो क्लोज हुई है वो सिक्स पॉइंट एट फाइव रुपीज़ पे यहाँ पर क्लोजिंग दी है। तो अगर हम एक फेयर वैल्यू निकालें कि क्या फेयर वैल्यू निकल के आती है राइट एंटाइटलमेंट्स की, तो उसके लिए अगर हम जो इसका एग्जिस्टिंग शेयर है जिसकी प्राइस थर्टी वन पॉइंट फोर जीरो है, उसमें से जो Rights Issue का प्राइस है तेईस रुपये, वो माइनस कर देते हैं तो एट रुपीज़ फोर्टी पैसे, आठ रुपये चालीस पैसे एक फेयर वैल्यू निकल के आती है यहाँ पर। इस प्राइस तक अगर राइट एंटाइटलमेंट्स मिलता है शेयर होल्डर इन्वेस्टर्स को तो ये एक अच्छा सौदा रहेगा, क्योंकि लगभग लगभग जो है कंपनी का जो एग्जिस्टिंग शेयर का प्राइस चल रहा है उसी के बराबर पड़ेगा Rights Issue अप्लाई करने के बाद। बट अगर हम देखें तो यहाँ पर जो है आठ रुपये चालीस पैसे आ रही है, बट करंट प्राइस जो चल रहा है वो चल रहा है छह रुपये पचासी पैसे का राइट एंटाइटलमेंट का। इसका मतलब कि राइट एंटाइटलमेंट्स डिस्काउंट में ट्रेड हो रहे हैं। तो कितने डिस्काउंट में हो रहे हैं, तो अगर हम आठ रुपये चालीस पैसे जो कि फेयर वैल्यू निकल के आई है और राइट एंटाइटलमेंट्स की जो करंट प्राइस चल रही है छह रुपये पचासी पैसे, इससे माइनस करेंगे तो यहाँ पर देखिए एक रुपये पचपन पैसे जो है निकल के आता है, यानी कि एक रुपये पचपन पैसे का डिस्काउंट मिल रहा है अगर कोई Rights Issue right entitlement secondary market से खरीद कर फिर अप्लाई करता है और इन्वेस्ट करना चाहता है इस शेयर में, तो फिर क्या प्राइस पड़ेगा। तो अगर हम मान के चलें कि छः रुपये पचासी पैसे में कोई right entitlement अभी खरीद लेता है सपोज कोई इन्वेस्टर, प्लस तेईस रुपये वो पे करेगा जो उसका Rights Issue का प्राइस है, तो पेमेंट का जो टोटल कॉस्ट आएगी वो उनतीस रुपये पचासी पैसे आएगी, जबकि अगर हम करंट मार्केट प्राइस देखें तो इकतीस रुपये चालीस पैसे चल रहा है। तो इस तरह से ये एक डिस्काउंट में यहाँ पर मिल रहा है हम कहेंगे, तो यहाँ पर एक रुपये पचपन पैसे कम प्राइस पे आप जो है इन्वेस्ट कर सकते हैं करंट जो एग्जिस्टिंग शेयर का प्राइस चल रहा है उससे। अब बात करते हैं कि अप्लाई कैसे करना है। तो अप्लाई करने के लिए जो भी शेयरधारक इस Rights Issue के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो यहाँ पर जो इसका रजिस्ट्रार है वो है Kefintech technology, Kefintech private limited, और ये रही उसकी लिंक। तो आपको इस लिंक पर क्लिक करना होगा, ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे भी मिल जाएगा। और जब आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह की विंडो Open होगी और यहाँ पर आप देखिएगा Texmaco Rail का जो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ऑलरेडी जो Rights Issue का यहाँ पर लोगो आता है, इसमें आप गो पर क्लिक, क्लिक करेंगे तो जो नेक्स्ट विंडो आएगी वहां पर आप देखिएगा इस तरह से R web apply for right issue ये ऑप्शन दिखेगा। यहाँ भी आपको गो पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट विंडो Open होगी। नेक्स्ट विंडो में आपको इस तरह से Open होगा और यहाँ पे पहला ऑप्शन जो है फर्स्ट जो यहाँ पे लिखा है एक नंबर एक, वहां पर आपको जो है टर्म एंड कंडीशंस हैं वो चेक करना पड़ेगा। फिर सेकंड में आपको जो बॉक्स चेक करना पड़ेगा जिसमें आप ये कहेंगे कि हाँ आप इंडियन रेजिडेंशियल इंडियन हैं आपके। और तीसरा पॉइंट है उसको भी चेक करना पड़ेगा जो कि बताएगा कि आपका जो बैंक अकाउंट है वो इंडियन है यानी कि रेजिडेंशियल बैंक अकाउंट है। और चौथा बॉक्स आप चेक करेंगे उसमें आप ये डिक्लेयर करेंगे कि आपका जो ये अकाउंट है उसके जो ऑनर हैं वो आप ही हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि आपका अकाउंट डीमेट से लिंक हो, अगर आपके पास अपना खुद का अदर अकाउंट है तो आप उससे भी पेमेंट कर सकते हैं, बट आप जो है उस अकाउंट के ऑनर होना चाहिए। और फिर जो पांचवा पॉइंट है प्रोसीड का, उस पर आप क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे तो फिर नेक्स्ट विंडो Open होगा। अब यहाँ पर देखिए पहला पॉइंट जो है उसको किसे चेक करना है, ऐसे शेयर होल्डर जो कि एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हैं और जिन्हें right entitlement अलॉट हुआ है वो इस बॉक्स को चेक करेंगे। और जो अदर हैं जिन्होंने सेकेंडरी मार्केट से right entitlement खरीदे हैं और रिकॉर्ड डेट तक, सॉरी क्लोजिंग डेट तक होल्ड करेंगे, ऐसे जो है शेयर होल्डर या right entitlement होल्डर वो सेकंड ऑप्शन पे चेक करेंगे जो कि है रिनाउंसी के लिए। तो ये बात हमेशा ध्यान रखिए, अगर आपने सेकेंडरी मार्केट से right entitlement खरीदें तो आप सेकेंडरी जो कि रिनाउंसी के लिए है वो सिलेक्ट करेंगे, और अगर आप एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हैं और आपको right entitlement अलॉट हुए हैं तो आप पहला वाला ऑप्शन सिलेक्ट करेंगे कि आप जो है रिकॉर्ड डेट तक शेयर होल्ड शेयर जो है होल्ड करते हैं। उसके बाद थर्ड पॉइंट है, यहाँ पर जो है ये पैन के लिए है, अगर आप सिक्किम के निवासी हैं तो आपको जो है पैन कार्ड के लिए छूट दी जाएगी। अगर आप एलिजिबल हैं तो सिलेक्ट करिए, अदरवाइज आप इसे छोड़ सकते हैं। उसके बाद जो चौथा ऑप्शन है वो है यहाँ पर आपको जो है DP ID, DP client ID अपनी जो है डालनी होगी। और पांचवें ऑप्शन में जो है यहाँ पर पांचवा जो बॉक्स है उसमें आपको पैन कार्ड नंबर डालना होगा और फिर आपको जो है सबमिट पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो अब, अब जो है आपको यहाँ पर एक नेक्स्ट पेज ओपन होगा जहाँ पे आपसे पेमेंट डिटेल मांगी जाएगी और फिर आप जो है यूपीआई या नेट बैंकिंग के जरिए पेमेंट कर सकते हैं। तो इस तरह से इस पूरी प्रोसेस के जरिए आप अप्लाई भी कर सकते हैं। तो ये थी जानकारी जो Texmaco Rail Engineering का Rights Issue यहाँ पर Open हो चुका है। और सबसे बड़ी चीज़ कि आप ऑन मार्केट रिनंसिएशन की डेट बिल्कुल ध्यान में रखिएगा, आठ तारीख को राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग जो है यहाँ पर बंद हो जाएगी। तो आशा करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक कीजिए मेरे video को, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Thank you.